तो guys best camera smartphone search out कर रहे हो, वो भी बीस हज़ार के प्राइस रेंज में। आज मैं आपको top three best camera smartphone बताने वाला हूँ। प्लस अगर आपको कैमरा तगड़ा चाहिए, उसके साथ साथ भी आप स्मार्टफोन पे गेमिंग भी करना चाहते हो, तो यार ये वीडियो आपके लिए होने वाली है। टॉप थ्री बताऊंगा, तो बात करते हैं नंबर थ्री की। नंबर थ्री की बात करूँ तो नंबर थ्री पर मैंने रखा है पोको एक्स फाइव को। अगर इस स्मार्टफोन की बात करूँ जो six G B one twenty eight G B variant है, वो आपको twenty thousand four hundred double nine के प्राइस रेंज में अमेजोन पे अवेलेबल देखने को मिल जाता है। सिक्स पॉइंट सिक्सटी सेवन इंच के साथ full H D display, AMOLED display मिल जाती है, वन ट्वेंटी रिफ्रेश है एंड नाइन हंड्रेड निट्स की पीक ब्राइटनेस मिल जाती है। तो अगर आपको गेमिंग करनी है, गेमिंग के साथ साथ भी अगर आप मूवीज देखने के ज्यादा शौकीन हो ना, नेटफ्लिक्स पे ज्यादा देखते हो अपनी मूवीज सीरीज वगैरह, तो इस स्मार्टफोन को मिस आउट बिल्कुल भी मत करना। Snapdragon double seven eight G C P U देखने को मिलेगा, सिक्स नैनोमीटर टेक्नोलॉजी पे बेस्ड है, ऑपरेटिंग सिस्टम एंड्रॉइड ट्वेल्व। एंड मैं आपको ये चीज बताना भूल गया भाई, सिक्स जी बी रैम मिल जाती है, रैम को आप थर्टीन जी बी, तेरह जी बी रैम अपग्रेड कर सकते हो। फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी देखने को मिल जाती है, सिक्सटी सेवन वॉट के साथ charging and type C cable इसके साथ देखने को मिल जाती है। अपने मेन टॉपिक की बात करते हैं, मतलब कैमरे की बात करते हैं। अगर इस कैमरे की बात करूँ तो ट्रिपल कैमरा मिल जाता है, एक सौ आठ मेगापिक्सल के साथ मेन कैमरा, एट मेगापिक्सल के साथ अल्ट्रा वाइड, टू मेगापिक्सल के साथ मैक्रो कैमरा, सिक्सटीन मेगापिक्सल के साथ आपको फ्रंट सेल्फी मिल जाती है, फोर के वीडियो शूट कर सकते हो थर्टी एफ पी एस पर। इसमें आपको मोड्स वगैरह बहुत मिल जाते हैं, लाइक व्लॉगिंग मोड वगैरह हो गया, तो आप खुद भी चेकआउट कर लेना। साथ में आपको फोटो वीडियो वगैरह शो कर दूंगा, तीन कलर्स में अवेलेबल देखने को मिलेगा। एंड अगर आपको स्लिम एंड स्टाइलिश स्मार्टफोन चाहिए तब भी स्मार्टफोन को चेकआउट कर लेना। वन एटी वन ग्राम सिर्फ इस स्मार्टफोन का वेट होने वाला है। तो यार मैंने आपको स्पेसिफिकेशन बता दी है। अगर आपको स्लिम एंड स्टाइलिश स्मार्टफोन चाहिए, अगर आपको नेटफ्लिक्स पे ज़्यादा वीडियोस वगैरह देखनी होती है, अगर आपको कैमरा बेस्ट चाहिए, अगर आपको गेमिंग करनी है, तो पोको एक्स फाइव प्रो की ओर आप जा सकते हो। अभी आगे बात करते हैं नंबर टू की। नंबर टू की बात करूँ तो नंबर टू पर मैंने रखा है Xiaomi की ओर से स्मार्टफोन। मैं बात कर रहा हूँ Xiaomi Redmi Note 12 Pro की। अगर इस स्मार्टफोन की बात करूँ, आपको भी पता है कि नोट सीरीज़ अपने INDIA में कितनी ज़्यादा चलती है एंड लोग बहुत पसंद करते हैं। अगर मैं बजट रेंज की बात करूँ तो six G B RAM plus one twenty eight G B जो वेरिएंट है हमें ट्वेंटी वन थाउजेंड के प्राइस रेंज में अप्रॉक्स देखने को मिल जाता है। प्राइस थोड़ा सा ऊपर नीचे जा सकता है, अमेजोन पे प्राइस फिक्स नहीं होता, मैं आपको फिर से बता दूँ, ठीक है। बात करते हैं स्पेसिफिकेशन की, तो सिक्स पॉइंट सिक्सटी सेवन इंच के साथ फुल एच डी डिस्प्ले है, इसमें एमोलेड डिस्प्ले मिलेगी वन ट्वेंटी रिफ्रेश के साथ। तो मैं आपको फिर से बोलना चाहता हूँ, अगर आप नेटफ्लिक्स से ज़्यादा देखते हो आप इस स्मार्टफोन को भी बाई कर सकते हो, बिकॉज इसकी डिस्प्ले सच में अच्छी है। मीडियाटेक की ओर से आपको सीपीयू देखने को मिलेगा, मीडियाटेक डिमेंसिटी टेन एटी सीपीयू देखने को मिल जाता है, जो कि सिक्स नैनोमीटर टेक्नोलॉजी पे बेस्ड है। एंड ऑपरेटिंग सिस्टम एंड्रॉइड ट्वेल्व देखने को मिल जाता है, फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी है, सिक्सटी फाइव वॉट के साथ चार्जिंग स्पीड देखने को मिल जाती है, मतलब सपोर्ट करता है। कैमरे की बात करते हैं तो आपको ट्रिपल कैमरा मिल जाता है, फिफ्टी मेगापिक्सल के साथ मेन कैमरा, एट मेगापिक्सल के साथ अल्ट्रा वाइड एंड टू मेगापिक्सल के साथ आपको मैक्रो मिल जाता है। And Sony I M X seven double six sensor मिल जाता है, विद ओ आई एस सपोर्ट मिल जाती है। फोर के वीडियो शूट कर सकते हो थर्टी एफ पी एस पर, सिक्सटीन मेगापिक्सल के साथ सेल्फी, तीन कलर्स के साथ आपको अवेलेबल देखने को मिल जाता है। स्लिम एंड स्मार्टफोन है, आई पी फिफ्टी थ्री की रेटिंग मिल जाती है, मतलब वाटर रेजिस्टेंट होने वाला है ये स्मार्टफोन। तो यार मेन स्पेसिफिकेशन मैंने आपको बता दिया। तो Xiaomi एक ऐसा ब्रांड है अपने INDIA वाले ना बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं, लाइक करते हैं स्मार्टफोन को। अगर आपको ये स्मार्टफोन अच्छा लग रहा है आप बाई कर सकते हो। लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दिया। अगर आपको सिर्फ चेकआउट करना है तो चेकआउट भी कर सकते हो, चेकआउट करने के पैसे नहीं लगते। आगे बात करते हैं नंबर वन की। नंबर वन की बात करते हो तो नंबर वन पर मैंने रखा है मोटो एज फोर्टी नियो को। तो यार ये ना स्मार्टफोन आपको एट जी बी रैम जो one twenty eight G B variant आता है वो आपको बाईस हज़ार के प्राइस रेंज में देखने को मिलता है। अपने प्राइस रेंज से दो हज़ार ऊपर जा रहा है, लेकिन अमेजोन पे प्राइस फिक्स नहीं होता, ऊपर नीचे जा सकता है। स्पेसिफिकेशन की बात करते हैं, सिक्स पॉइंट फिफ्टी फाइव इंच के साथ पी ओलेड डिस्प्ले मिलेगी, वन फोर्टी फोर रिफ्रेश रेट के साथ एंड कर्व्ड डिस्प्ले देखने को मिल जाती है। तो यार अगर आपको नेटफ्लिक्स देखनी है, गेमिंग करनी है एंड मल्टीमीडिया वगैरह मल्टीटास्किंग करते हो या मल्टीमीडिया के रिलेटेड आपको स्मार्टफोन चाहिए, भाई मिस आउट मत करना। सच में डिस्प्ले क्वालिटी बहुत ज़्यादा शानदार है। मीडियाटेक डिमेंसिटी सेवेंटी थर्टीन इसमें सीपीयू मिलेगा, ऑक्टा कोर प्रोसेसर है, एट जी बी रैम देखने को मिल जाती है, one twenty eight G B storage, operating system Android thirteen पर बेस्ड है, फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी है, सिक्सटी एट वोल्ट के साथ चार्जिंग को सपोर्ट करता है, मतलब पचास परसेंट चार्ज हो जाएगा सिर्फ पंद्रह मिनट में। वाईफाई सिक्स ई की सपोर्ट मिल जाती है, I P sixty eight water protection मिल जाती है। तो वाटर प्रूफ भी अगर आपको स्मार्टफोन चाहिए ना तब भी आप इसी स्मार्टफोन की ओर जाना। तो अभी अपने मेन टॉपिक की बात करते हैं, मतलब कैमरे की बात करते हैं। तो प्राइमरी कैमरा जो है ना वो आपको 50 मेगापिक्सल के साथ मेन कैमरा मिलेगा, 13 मेगापिक्सल के साथ आपको अल्ट्रा वाइड मिल जाता है and Sony I M X seven double six sensor के साथ मिल जाएगा, प्लस आई ओ एस सपोर्ट देखने को मिल जाती है। थर्टी टू मेगापिक्सल के साथ फ्रंट कैमरा है, फोर के वीडियो शूट कर सकते हो थर्टी एफ पी एस पर। लुक डिज़ाइन वगैरह अगर आपको अच्छा लग रहा है तो आप बाई कर सकते हो। अभी बात करते हैं कि कंक्लूजन की। तो देखो यार, अगर आप अपना बजट बीस हज़ार लेकर जा रहे हो एंड ये स्मार्टफोन ना मोटो एज फोर्टी नियो जो है वो अगर आपको बीस हज़ार के प्राइस रेंज में स्मार्टफोन ये मिल रहा है ऑफर्स वगैरह लगा कर, तो मेरे अकॉर्डिंग आपको यही बाय करना चाहिए। बिकॉज सीपीयू एंड कैमरे के अकॉर्डिंग देखा जाए ये स्मार्टफोन अच्छा है, बहुत ज़्यादा अच्छा है। लेकिन उसके साथ साथ अगर इसकी डिस्प्ले क्वालिटी देखी जाए, भाई डिस्प्ले क्वालिटी बहुत ज़्यादा शानदार है। अगर आपको ये चीज़ें सारी मैटर करती हो तो इसी स्मार्टफोन को बाय करना। लेकिन अगर आपको ये स्मार्टफोन नहीं बाय करना तो आप पोको एक्स फाइव प्रो की ओर जा सकते हो, बिकॉज वो स्मार्टफोन आपको ऑलराउंडर देखने को मिल जाता है, ठीक है। तो यार ये था मेरा कंक्लूजन। आई होप कि आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी, वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अभी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए वीडियो के साथ। Thank you.